हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे channel Kazma cook with Josh को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चले रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं Paneer Finger Roll Recipe. तो देखें उसके लिए हमने कुछ सब्जियां ले ली है और देखें ये होममेड पनीर है। तो देखें कितना सॉफ्ट बनकर ये पनीर तैयार हुआ है। तो होममेड आप पनीर बनाएं और उससे बनाएं Paneer Finger Recipe, तो वो ज़्यादा अच्छी बनेगी। अब देखें हमने इसे साइड करके रख देना है, इसे बाद में क्रश करना है। देखिए हमने आलू को भी अच्छे से बॉईल कर लिया है। अब देखिए पनीर को सबसे पहले हम क्रश करके साइड में रख देते हैं। तो देखिए वज़न में अगर नापा जाए तो ये इसे 200 ग्राम ये वज़न में है। अब देखिए हमने एक कप के अंदाज़ मैदा ले लिया है और उसमें हाफ़ टी स्पून के अंदाज़ हमने चिली फ्लेक्स लिया है, हाफ़ टी स्पून हमने काली मिर्च लिया है और हाफ़ टी स्पून ही हमने इसमें नमक ऐड किया है और सारे को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। एक कप हमने मैदा लिया है तो दो कप हम इसमें पानी डालकर इसका बैटर तैयार कर लेते हैं। तो देखिए इसका बैटर जो हमने तैयार करना है ना ही ज़्यादा थिक होना चाहिए और ना ही ज़्यादा थिन होना चाहिए। तो देखिए मीडियम में हमने इसका बैटर तैयार किया है। इस तरीके से पतला होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ना गाढ़ा और ना ही पतला। तो इसे साइड करके हम रख देते हैं। देखिए हमने ब्रेड का स्लाइस ले लिया है, ये आठ ब्रेड का स्लाइस है और इसे हम मिक्सर जार में इसे तोड़कर इसे महीन सा इसे पीस लेते हैं। तो देखें इसी तरीके से हमने इसका महीन सा चूरन बना लेना है, यानी क्रश कर लेना है। तो देखें इस तरीके से हमने सारे बैच को इसी तरीके से सारे ब्रेड को तोड़कर क्रश कर लेना है। तो देखें इस तरीके से हमने सारे को तोड़ लिया है। इसे हमने रोस्ट नहीं करना है, ऐसे ही रहने देना है। अब देखिए एक कढ़ाई में हम फोर टीस्पून देसी घी ऐड करते हैं। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं। और देखिए इसमें दो हमने हरी मिर्च को भी चॉप्ड करके डाल दिया है, कटिंग करके। आप चाहें तो अपने अंदाज से तीन या फिर एक भी ले सकते हैं। और एक प्याज को भी हमने चॉप्ड करके ऐड कर लिया है और इसे हमने बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है। देखें हमने एक कप के अंदाज़ गाजर को भी चॉप्ड कर लिया है स्क्वायर में महीन महीन, और तीनों को हमने अच्छे से सॉफ्ट करके पका लेना है। तो इसके लिए हाफ़ टी स्पून हम नमक पहले ऐड करते हैं और इसे हमने पकने देना है सॉफ्ट होकर। तो नमक इसे अच्छे से पका देगा, गला देगा। उसके बाद हम इसमें तो देखें सॉफ्ट होकर पक चुका है। अब इसमें मसाला ऐड करते हैं। तो हाफ़ टी स्पून के अंदाज़ ब्लैक पेपर डालते हैं, half teaspoon red chilli powder, half teaspoon इसमें हल्दी पाउडर ऐड करते हैं, हाफ़ टी स्पून इसमें हमने धनिया पाउडर ऐड करना है और हाफ़ टी स्पून इसमें हमने गरम मसाला ऐड किया और हाफ़ टी स्पून चिली फ्लेक्स। और इन सभी को अच्छे से हम भून लेते हैं। तो देखिए मसाला अच्छे से भुना चुका है, सब्ज़ी भी हमारी अच्छे से पक चुकी है। अब इसमें हम आलू को मैश करके डाल देते हैं। तो देखिए इसे अच्छे से हमने मिला लेना है सारी सब्ज़ी मसाले के साथ, ताकि आलू में जो है वो फ्लेवर आ जाए। अगर नमक इस समय कम हो तो आप इसमें नमक ऐड कर सकते हैं।
अपने अंदाज से। तो हमने नमक जो डाला था वो सही अंदाज़ है। अब देखिए हमने जो पनीर को क्रश करके रखा था उसे भी हम ऐड कर देते हैं। तो आप चाहें तो पनीर को क्यूब क्यूब में भी काट सकते हैं, काट कर इसमें ऐड कर सकते हैं। तो हमने इसे क्रश कर लिया था। अब इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। और देखें ये आलू अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब इसमें हम हल्का सा ब्रेड क्रम मिलाते हैं, जो ब्रेड का हमने मिक्सर जार में पीसा था उसे तो थोड़ा सा हम लेते हैं और इसे इतना मिलाते हैं कि इसका जो रोल है वो अच्छे से बन जाए, ये चिपचिपा ना हो। अगर आलू आपका ज़्यादा चिपचिपा है तो आप इसमें ज़्यादा ही ब्रेड क्रम इसमें मिलाएं। मेरा बहुत ज़्यादा चिपचिपा नहीं था तो हमने थोड़ा सा ऐड किया है। अब देखें हाथ की हेल्प से, उंगली की हेल्प से हमने इसे लंबे शेप में दे देना है, फिंगर के शेप में दे देना है। तो देखें इस तरीके से हमने एक बना लिया है फिंगर, पनीर फिंगर। अब इसी तरीके से हमने सारे फिंगर को तैयार कर लेना है। तो देखें एक बन चुका है। देखिए हमने अभी तीन तैयार किया है, आपको तीन तैयार करके दिखाते हैं। इसके बाद हम सारा तैयार करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए सारा हमने तैयार कर लिया। अब इसका दूसरा स्टेप चलते हैं। दूसरे स्टेप में हमने जो बैटर तैयार किया था मैदे का, तो उसमें हमने डिप करके ब्रेड क्रम में अच्छे से लगा देना है। देखें इस तरीके से हमें सभी को तैयार कर लेना है। तो हमें हल्का हल्का ब्रेड क्रम में को लगाना है फिंगर में, पनीर फिंगर में, ताकि ये चिपके नहीं। चिपकेगा तो वो खूबसूरत नहीं दिखेगा। तो देखिए इसी तरीके से हमने दूसरे को भी डिप करना है पनीर फिंगर को, और इसी तरीके से ब्रेड में हल्के हल्के हाथ से हमें इसे लगा लेना है। हमें बहुत ज़्यादा दबाना नहीं है। अगर कोई सा भी वीडियो अगर आप मेरा देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल का नाम लें Kazma Cook With Josh और मेरी रेसिपी को सर्च करें तो मेरी जितनी भी रेसिपी बनी हुई है वो सारी रेसिपी आपके स्क्रीन पे आ जाएगी मोबाइल के। आप वहाँ से मेरा वीडियो अच्छे से देख सकते हैं। तो जैसे बिरयानी अगर रेसिपी है तो बोलें आप Kazma cook with Josh biryani recipe, तो वो मेरी सारी रेसिपी आ जाएगी। तो देखिए इस तरीके से हमने सारे को तैयार कर लिया है, सारे पनीर फिंगर को। अब चलते हैं इसे फ्राई करने के लिए। तो एक पैन में, एक कढ़ाई में हम 500 ग्राम तेल लेते हैं, ये रिफाइंड ऑयल है, तो इसी में हम फ्राई करेंगे। इससे कलर बहुत ही बढ़िया आता है। देखिए गैस का फ्लेम हमें हाई रख कर इसे पकाना है, लो फ्लेम पर नहीं पकाना, नहीं तो तेल जो है वो सारा पनीर फिंगर में आ जाएगा। तो याद रखें कि गैस का फ्लेम हाई करके ही हम इसे फ्राई करते हैं और अच्छे से तेल जब गर्म हो जाए तब इसे आप कढ़ाई में डालें। तो देखें फिंगर हमारा तैयार है। इस तरीके से सारे फिंगर को हमने तैयार कर लेना है, सारे बैच को। तो देखें कितना बढ़िया सा कलर आया है पनीर फिंगर का। अब चलते हैं हम और आप इसे टेस्ट करते हैं कि ये बनी कैसी है। तो देखें कितनी यम्मी सी बनकर तैयार हुई और कितनी क्रिस्पी सी बनकर तैयार हुई है। देखिए इसकी आवाज़ एकदम करारी सी है। अब चलते हैं इसे टेस्ट करते हैं। देखें कितना बढ़िया सा लग रहा है।
पनीर फिंगर। तो हम्म, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें आप अपने घरों में। बच्चे को लंच बॉक्स देना हो या फिर शाम का नाश्ता हो या फिर बर्थडे हो या फिर छोटी मोटी पार्टी हो तो आप उसमें भी स्टार्टर में चला सकते हैं। इंशाल्लाह आज की रेसिपी पसंद आई हो तो थम्स अप दें, कमेंट में ज़रूर बताएं कि आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी है। आप लोग वीडियो तो देखते हैं पर कमेंट नहीं करते हैं और ना ही सब्सक्राइब कर रहे हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। इससे आने वाली मेरी हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेगी एकदम फ्री में। इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी एक नई पुरानी अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान, अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.